Hello everyone so welcome back to our channel आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Environmental Branch in D2 आपको Environmental Branch क्यों लेनी चाहिए अगर नहीं तो क्यों नहीं लेनी चाहिए Faculties, Placement, Package Environmental Branch लेने के आप फायदे और नुकसान हो सकते हैं हम इस वीडियो में डिटेल से इन सभी Points के वाले बात करने वाले हैं तो आप इस वीडियो का End तक देखें तो आईए सबसे पहले हम बात करते हैं Point No.1 की सबसे पहले आपको पता होना चाहिए अगर आप Environmental Engineering ले रहे हैं तो ये वाले Engineers क्या काम करते हैं Point No.1 is They prepare report and issues related to the environment Second Point They construct a system that protect the environment और हम Simple Words में समझने कोशिश करें अगर माल लीजे Environment में कोई भी पाबलम हो जाती है और उसे बापिस किस तरह से सही किया जाए ताकि हमारा Environment और Nature सही सलामत रहे ये काम होता है Environmental Engineers का अगर आप DTO में E&E ब्रांच लेते हैं तो इसमें आपको 70% Environmental पढ़ाई चाहेगी और 30% Civil लेकर जो Major Position होगा वो Environmental Engineering का होगा जैसे Waste Management and Type of All the Pollution अब हम बात करने वाले हैं कि आपको E&E यानि Environmental Branch लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए अगर आपको ये ब्रांच किसी Tire 1 College में मिल रही है तो आप ले सकते हैं अगर आपको ये ब्रांच किसी Tire 2 या फिर Tire 3 College में मिल रही है तो आप इसे Avoid कीजी क्योंकि Tire 2 और Tire 3 College में इसकी Placement बिल्कुल भी नहीं लगती है और Tire 1 College में भी आपके पास Specific काफी अच्छी Degrees और Skills होनी चाहिए ताकि आपकी Placement लग सके Tire 1 College में आपके पास क्या अच्छी Skills और क्या Talent होना चाहिए ताकि आपको इसमें अच्छी Placement लग सके इसके बारे में बात आगे वीडियो में करने वाले हैं इस ब्रांच में कम Placement होनी के बज़ए अगर हमें पता है कि इस ब्रांच में ज्याद अच्छी Placement नहीं लगती है फिर भी ऐसी क्या वज़ा हो सकते हैं कि हमें Tire 1 College में यह वाली ब्रांच लेनी पड़े Point of a one हो सकता है कि आपकी इतनी अच्छी रेंक ना आई हो कि आपको कोई और ब्रांच मिल सके या फिर आपको कोई ऑप्शन ही नहीं है इस ब्रांच के अलाबा Point No.2 अगर आपका interest, research, environmental, fossil fuels इन समय है और आप research करना चाहते हैं तो आप यह वाली ब्रांच ले सकते हैं Point No.3 अगर आप environmental ब्रांच लेते हैं और उसके बाद further studies करते हैं जैसे MBA from India and MS from abroad अगर आप इन में से कोई डिग्री लेते हैं तो आपको environmental में काफी अच्छी placement, एक काफी अच्छी decent package मिल सकता है अब हम बात करने वाले हैं कि आपको अगर टैक की तरफ जाना है और आपको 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 क्या करना चाहिए This is the reality, अगर आप ये brand choose करते हैं तो आपको बाकी practice के comparison में यहाँ पर opportunities थोड़ी कम मिलेगी अगर आप इसके बात higher studies करते हैं जैसे मेरा आपको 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 अच्छी decent package मिल सकता है अगर आप बस B-tech degree लेकर काफी अच्छी placement चाहते हैं तो उसके लिए आपको काफी अच्छा करना पड़ेगा आपको exceptionally बाकी students के comparison में खुद को साबित करना पड़ेगा आपकी अच्छी CGP होनी चाहिए आपकी skills, coding skills इतनी अच्छी होनी चाहिए कि जो भी company आपको देखने आए आपको on the spot भई पर required कर ले अगर आप E&E branch लेते हैं और आपको tech के तरफ जाना है तो उसमें सी कुछी companies होती जो open for all the branch होती हैं जही companies आपको tech placement दे सकती हैं आपकी काफी अच्छी coding skills होनी चाहिए आपकी CGP इतनी अच्छी होनी चाहिए कि ताकि आप on the spot इन companies को impress कर सकें और आपको अच्छी placement मिल जाए इन companies में E&E branch के लिए काफी कम vacancies होती हैं इस तरह से आपको काफी अच्छा करना पड़ेगा अगर आप अच्छी placement चाहते हैं अगर आप DTU में environmental branch लेते हैं तो उसमें आपको काफी जाए टाइम मिलेगा कि आप किसी और competition के तैयरी कर सकते हैं अब गेट के तैयारी कर सकते हैं चैसे कि मैंने बताया कि आप MBA और MS वारा के तैयारी भी कर सकते हैं अगर हम DTU में E&E branch का average package बात करते हैं then it is approximate 10 LPA and highest package is about 30 LPA अगर हम बात करने वाले faculties of environmental branch in DTU the first one is head of department जिनकी qualifications है MSC, MTAC and PhD with the areas of interest in environmental, microbiology, bio-remediation then professors with qualification BE, MTAC, PhD, FIWE, FICS, FIAH, FIE, FUAI and FIGS with specialization in solid waste processing, water waste treatment design, water treatment design, water quality modeling, solar detoxification, EIEA and auditing इसके रावा आप head of department, professors and associate professors की further details जानना चाहते हैं तो link description में आप हाँ ते check out कर सकते हैं उस link से आप इनकी proper details, इनकी क्या qualifications हैं, इनकों क्या degrees हैं आप सब check out कर सकते हैं अब हम बात करने वाले हैं 6 laboratories in DTU अब आप DTU में ब्रांच लेते हैं तो आपको total 6 laboratories में पढ़ाया जाएगा the first one is water pollution, second air and noise pollution, third environmental microbiology and bioremediation, fourth point solid waste management, fifth point GIS and remote sensing and sixth lab system simulation तो है total 6 labs हैं जहाँ पर आपको environmental और इनके practicals खराया जाएगे जो आप screen पर machines देख रहे हैं जिसा वो machines हैं जो आपको इन लेबरेटरी में जहाँ पर experiment करने हैं So this is all about the environmental branch, इसके लाब आप किस branch के बारे में चाहते हैं आप comment section बता सकते हैं समरी कर लेते हैं कि आप कोई branch लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए और आपको किसी college में CS या फिर top branch मिल रही है तो आप उसे ले सकते हैं एक बार उसके package और placement के बारे में चैक कर लें Then अगर आपको किसे tier 2 or tier 3 college में environmental branch मिल रही है तो आप उसे avoid कीजिए और किसे tier 1 college में मिल रही है और आपको कोई दूसरा option नहीं है कि आप कोई branch ले सके हैं जिसकी वजय से आपको काफी अच्छा placement मिल सकता है So this is all about the environmental branch Next video हम बात करने वाले हैं आप comment section बता दीचे आपको next video में कौन सी branch में बात करनी है हम उसके बात करेंगे Thank you very much for watching till the end